आप सभी को सादर जय भीम, नमो बुद्धाय। देखिए, मन बहुत दुखी है आज। मैं तो जल्दी लाइव नहीं आता हूँ, लेकिन आना पड़ गया। हमने एक गाना सुना है प्रमोद यादव जी का होली, जो जिसमें हमारे हिसाब से बहुत अशब्द का प्रयोग किया गया है, जो प्रमोद जी को नहीं करना चाहिए। दरअसल बात यह है कि जिस बहन जी ने इस समाज के लिए क्या-क्या उन्होंने नहीं किया, बहुत बलिदान दी है उन्होंने, लेकिन अगर इसी समाज के लोग उठ करके और कह देते हैं कि मैंने मजाक में गा दिया, तो प्रमोद जी इतना ध्यान रखा करिए कि मजाक किससे किया जाता है। ये तो आपको कभी अपने महापुरुषों को पढ़िए, जानिए। लेकिन आप जो बहन जी के नाम का गाना जोड़ के बनाया है, आप बनाए हो चाहे आपका राइटर बनाया है, ये ठीक नहीं है। मैं कुछ नहीं आपको कहूँगा, इसलिए नहीं कहूँगा कि हमारे बोधिसत्व बाबा डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का संविधान ही काफ़ी है। क्यों सर? गाना नहीं मिल रहा है इन लोगों को तो किसी भी ये ये देखिए हमारे बहुत अच्छे सत्यम सर जी हैं जो करियर कोचिंग के टीचर्स हैं, और आज हम लोग उसी बात पे तर्क कर रहे थे, हम लोग अपने में बातें कर रहे थे कि देखिए ऐसा नहीं करना चाहिए किसी भी सिंगर को। और बहन जी का जहाँ से सवाल है तो कोई ऐसा वर्ग नहीं है जो बहन जी को बहन जी से न नवाजता हो, लेकिन आप उनको गाने में जोड़ करके और ऐसा सिस्टम बनाया है। बाहर है प्रमोद प्रेमी जी। अरे भैया, जो समाज को जगाया, जो समाज के लिए कुछ किया है, जो समाज के लिए लड़ा है, कभी उसके भी बारे में तो गाना गाओ यार आप लोग। हम्म ऐसा क्यों? हम लोगों का गाना उठा के देखिए, हम लोगों के गाने जहाँ से जहाँ झगड़ा होने वाला रहेगा वो जो झगड़ा बंद हो जाएगा। आप लोग गाना गा देते हैं, जहाँ झगड़ा नहीं होने को वो जो झगड़ा होता है। हमारा एक समाज है। मैंने जितने महापुरुषों का नाम लिया उसी महापुरुषों में से एक आप भी खूंट हो। ललई सिंह यादव को पढ़ लेना, ये सारे महापुरुष मिलके ये बहुजन है।
देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि समझ में सबको आता है। जब लोग गलती कर बैठते हैं ना, जब गलती कर बैठते हैं तो उसके बाद में कहेंगे कि मजाक कर दिया, गलत मजाक में मैं गाया। तो मुझे तो ऐसा लगता है कि कभी कभी क्या होता है कि दूसरे के चीज़ को देख करके, ये गाना गाने वालों में मैंने देखा है कि दूसरे के शब्द को देख करके अपना शब्द जोड़ने का प्रयास करते हैं। दिनेश लाल निरहुआ जी जो वर्तमान में आज आजमगढ़ के सांसद भी हैं, हैं काफ़ी संघर्ष भी किया आपने।
हम्म हम्म।
आपने भी गाना गाया था होली का, तो होली के गाना को जब उन्होंने गाया था तो सारे लीडर्स को उन्होंने भी जोड़ा था, लेकिन कुछ इस तरीके के शब्द नहीं थे जिससे लोगों को बुरा लगे। समाज में कोई लोग अगर किसी को अपना आदर्श मानते हो तो उनको बुरा लगे। उन्होंने भी उसमें बहन जी का नाम लिया है, उन्होंने भी उसमें मोदी जी का नाम लिया है, जोगी जी का नाम लिया है, तमाम प्रकार के हमारे जितने बड़े नेता हैं सबका नाम लिया है। लेकिन प्रमोद जी आपका गाना में और आपने जिस शब्द से उसमें मतलब सबका नाम लिए हैं, ये बिल्कुल गलत है और नहीं होना चाहिए। समाज के किसी भी गायक को इस तरीके का गाना नहीं गाना चाहिए। अगर गाते हैं तो कानून आप कानूनी कार्रवाई आपको समाज है करेगा, है ना। लेकिन हम लोग चाहेंगे,
नहीं, गाना आप गाइए जिससे समाज में कोई अच्छा संदेश जाए, बच्चे पढ़े लिखें, बेरोजगारी हटे, हैं। अब आप लोग ऐसा ऐसा शब्द मैं तो कह ही नहीं पाऊंगा, जो जो आपने शब्द यूज किया है, का बेचते हैं, का कीनते हैं, का उड़ाते हैं, हैं बताइए। ये ये कोई भी दुनिया की बहन बेटी सुनेगी, आपको तो जरा सा नहीं समझ है, आपको समझ रहता तो ऐसा आप शब्द नहीं कोई प्रयोग करते आप लोग।
देखिए सबका अपना अपना विचार है और अपने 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 मतलब गाने की एक विधा है, ठीक है ना। जो लोग भोजपुरी गाते हैं तो भोजपुरी को लाइक करेंगे, आप गलत भी नहीं कह सकते हैं। लेकिन हाँ, किसी के विचारधारा पर, किसी के व्यक्तिगत जीवन पर, किसी के आदर्श पर इस तरीके का गाना गाना है तो नहीं गाए तो बेहतर है। क्यों आप समाज का मतलब आप आरोप झेलना झेलेंगे भाई? काहे लिए समाज की गाली सुनने के लिए आप तैयार हैं? मान लीजिए आप अटर पटर जो भी गा रहे हैं सब चीज़ें, तो इससे क्या संदेश देना चाहते हैं? बाद में माफ़ी भी मांग लेते हैं आप लोग।
नहीं तो वो नहीं चलेगा ना कि गलती गलती करके माफ़ी मांग लेना, ये तो बहुत छोटी बात है। आप जिसको दुनिया जानने लगी है, आपके गाने लोग सुनने लगे, अच्छे अच्छे मंच आने लगे, तो विचार क्यों नहीं अच्छा आता है, मेरे समझ में आता है। ये भी तो होना चाहिए ना सर। हम्म।
विचार कहाँ से अच्छा आएगा? विचार बनाएंगे, विचार जब उस तरीके की सकारात्मक सोच आपके अंदर होगी ना, तब विचार अच्छा आएगा।
यही कारण है कि आज भोजपुरी, जो भोजपुरी शब्द है ना, बहुत अपने आप में एक गर्व की बात है कि हम लोग भोजपुरी की माटी में जन्म लिए हैं। लेकिन भोजपुरी को गंदा करने में ऐसे ही दो चार लोग हैं जो कि मतलब गाना गा देंगे कुछ भी और भोजपुरी का नाम सुन करके लोग घृणा करने लगते हैं। नहीं तो भोजपुरी के तमाम ऐसे बड़े बड़े गायक, पुराने जो गायक हैं, आज भी गीतों को सुनिए, घर परिवार में माता बहन सबके साथ सुनिए, बहुत अच्छा लगता है। आज भी लगती है कि नई गीत है, लेकिन आज तो अभी आएगी और वो किरचॉफ के नियम के तहत उड़ करके कभी चली जाएगी। आज हाईलाइट होगी, कल गायब हो जाएगी। तो खैर चलिए ठीक है, कोई बात नहीं है।
नहीं, ठीक है, अच्छा है। और देखिए, समाज तोड़ने का काम नहीं, समाज जोड़ने का काम करिए। आप लोग ऐसा ना हो कि आप उस पार्टी को कह के अशब्द बोल के ये पार्टी को कुछ कह करके आ, समाज को बिख बिखेर देंगे। तकलीफ इस बात का है कि हम लोग समाज के जोड़वैया हैं, अमीशन के गवैया हैं। हम लोग संविधान के थ्रू जो भी पाते हैं अपने समाज को ही लौटाते हैं। बहुत सारे हम लोगों ने गाना गाया, बेटा पढ़े जो ना जइबा जिंदगी भर पछतैबा, एक रोटी कम खाओ बेटी बेटा को पढ़ाओ। और आप लोगों का गाना सुनते हैं तो मेरे समझे में नहीं आता है कि आप लोग क्या करना चाहते हैं, इस समाज को, इस भारत को कहाँ पहुँचाना चाहते हैं, मेरे समझ में नहीं आता है। नहीं, वही बात है, प्रमोद जी को थोड़ा सा एक बार फिर से है भैया, आपको मैं कह रहा हूँ कि आपसे कोई भी बात लैंग्वेज संभाल के किसको क्या कहना चाहिए क्या नहीं कहना चाहिए। बहुत बहुत साधुवाद है आप सभी लोगों को।